नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को जरूर टैब कर लिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे यूटूब में फॉलो करते है तो प्लीज यह वाला फ्री टेलिग्राम चैनल जरूर जोइन कर लिएगा सा अगला वीडियो देखेंगे फर्स्ट कोशन से स्टार्ट करते है पूछा गया है ने लिखित में से कौन सी एक सदिश राशि है दो प्रकार की राशिया होती है सदिश और अधिष वेक्टर और सकेलर तो यहाँ पे सदिश में क्या होता है कि डारिक्षन और मैगनिटिव यह दोनों होता है तो यह मिलेगा आपको संभेग में मोमेंटम अगला है beat plastic pollution थीम के साथ विश्व पर्यावरणद्र दिवस 23 किस दिन मनाया गया, तो परियावरणद्र दिवस मनाते हैं 5 जून को थीक है, तो 2023 का जो ये पर्यावरणद्र दिवस हमने मनाया, उसकी थीम भी ध्यान देखिएगा beat plastic pollution playing it my way ये एक autobiography लिखी गई थी तो किस खिलाडी से सम्मंदित है ये इसमें से तो सचिन तंदुलकर की जो है पुस्तक है जैसे इंडिया में हमारा ISRO है Space Agency, Indian Space Research Organization इसका full form होता है वैसे ही US की जो Space Agency है उसका नाम है NASA तो NASA का full form क्या है National Aeronautics and Space Administration एक संस्ता है जो हमारे Wildlife Animals और Species के संदुलक्षण से सम्मंदित मुखिरूप से कारी करता है IUCN International Union for Conservation of Nature तो 2025 का जो इसका सम्मिलन होगा IUCN World Conservation Congress तो ये कहां पर होगा ये बताना है तो ये जो है United Arab Emirates UAE में एक बहुत ही पराण घातक बिमारी AIDS HIV AIDS के रूप में आप जिसको जानते हैं तो ये जो है इसका फुल फॉर्मत आना है तो Acquired Immuno Deficiency Syndrome किसराज के थाड़े जिले के भिवन्डी तालुका में भारत का पहला Carbon Neutral गाउं विकसित किया जा रहा है तो कोई भी किसी भी जो ओर्जा के सुरूत होते हैं उसके माध्यम से कोई भी सर्जन नहीं होगा जिसमें Carbon की मात्रा हो जितने भी Traditional Fuels वगरे या फिर Cooking के लिए जो चीज़ा यूज होती है तो इन सब के संबंद में जो विकसित किया जा रहा है गाउं तो यहाँ पर राज जी कम से कम ध्यान रखिएगा यह आपका महराश्ट्रा में है Option First EVM क्या होता है वोट डालने के लिए आप लोग जाते हैं तो EVM मशीन होती है वाँ पर तो Electronic Voting मशीन A Suitable Boy यह किस के दौरा लिखी गई एक पुस्तक है तो यहाँ पर पहले भी हमने कुछ पुस्तकों के बारे में देख रखा है उसमें से ही अगली एक यह किया है काफी फेमस है विक्रम सेट की एक पुस्तक है आली में मनीपूर हिंसा की जाच के लिए कि इंदर सरकार ने किसकी अध्यक्षता में तीन सदसी पैनल का गटन किया है तो मनीपूर राज में आप जानते हैं ये चर्चाओं में भी काफी रहा था और इसमें जो है एक तीन सदसी इस पूरे मामले की जो मैती और कूकी समुदाया के लोग है मुखे रूप से ये इसमें शामिल रहे तो यहाँ पे इन सब मुद्दों की जाच के लिए एक तीन मेंबर कमेटी जो है होम मिनिस्ट्री के द्वारा बनाई गई है तो इसमें ऑप्शन हमारा हो जाएगा अजय लामबा ओप्शन सी में देखिए यहाँ पे लिखा हुआ एक प्राचीन पुस्तक है काफी प्रमुख मुद्रा राक्षस इसके लिख कनाम अताना है तो विशाक दत्त की पुस्तक है नीबू जो आप लोग खाते हैं किसका प्रमुख सुरोथ होता है विटामिन सी इसको भी ध्यान रखना है और नीबू के ही पौधे में डाइबाक रोग हो जाता है तो यह किसकी कमी होती है नीबू में तो यह कॉपर की कमी हो जाती है कंप्यूटर के रफरेंस में HTTP का फुल फॉर्म क्या है यह बताना है तो Hyper Text Transfer Protocol ब्रिटिश शाषनकाल में सबसे पहले बारत में जो बॉम्बे, मदरास और कलकत्ता में उच्चनेले अस्थापित किये गए तो उनका वर्ष बताना है तो Indian High Codes Act बना था 1861 उसके माद्यम से इन तीनों को स्टैबलिश किया गया है 61 में निम्नलिकित में से कौन सा उतक पौधे को सहारा देते हैं और भोजन को भी संग्रहित करते हैं तो प्लांट्स के बारे में भी कई बार चीज़े पूछ लिजाती है तो पैरिन काइमा एक टिशू होता है जैसे हिमन के रफरेंस में पर अप्शन C में लिखा है इसको भी जानते रहिए ये बिसकली पौधो को टिंसाइल स्ट्रेंथ प्राधान करते हैं ये दो चीज़े कम से कम इध्यान रखेंगे ये एक्जाम में पूछा जाता है मंतरी परिशत का सदस जो है बने बिना यहां पर होना चाहिए था राज्य विधान सभा का सदस से बनने के लिए थोड़ा सक करेक्शन करेंगे इसमेह नहीं चलिए ठीक ही है मंतरी परिशत का सदस से बिना राज्य विधान सभा का सदस से बने हुए कितने समय तक अपने पद पर रह सकता है तो देखे प्रोसेस क्या होता है कि जैसे एक्जामपल के तौर पर समझते है उतरप्रदेश में 2022 में चुना हुआ अब उसमें क्या हुआ कि जो हमारे डेप्टी चीफ मिनिस्टर है केश व मौरिया ये अपना चुनाव हार गए लेकिन उनको फिर भी उपर मुखे मंत्री बनाया गया यानि कि मंत्री परिशत का वो सदस्य रहे तो चाहे मंत्री बने वो या किसी जो है ये स्टेट लेटिव असम्बली हो चाहे संसद दोनों के केसेज में बिना किसी भी हाउस का मेंबर बने वो 6 महिने तक मंत्री पर रह सकते हैं लेकिन 6 महिने के अंदर ही उनको जैसे राज्य है तो वहाँ पर विधान सभा की सदस्य लेनी ज़रूरी है या फिर विधान परिशत भी जिन राज्यों में है वहाँ के वो सदस्य बन जाए इसके लावा संसद में भी लोकसभा या राजसभा के सदस्य वो 6 महिने के बितर बन जाए ठीक है अधर्वाइस उनकी वो मेंबरशिप समाप्त हो जाएगी तो वही यहाँ पर पूछा गया था कि बिना जो है किसी भी विधान सबा का सदस्य बने कितने समय तक वो अपने पद पर रह सकते हैं तो 6 महिने MRI का फुल फॉर्म अताना है हमको तो एक medical scan होता है प्रकार का आपके internal body organs उसकी एक study के लिए आपको कुछ बीमारी अगर है तो उसकी पहचान करने के लिए तो इसका फुल फॉर्म होता है Magnetic Resonance Imaging Option C राज्य पुनर गठन आयोग ने एक नवंबर 1956 को कितने राज्यत था कितने संग राज्य बनाया तो आजादी के बाद था गया कि बहुत सारे princely state थे अभी वरतमान में जैसे मारे भारत में अथाइस राज्य है ऐसी स्थिती नहीं थी तो एक state organization reorganization commission बनाया गया था तो उसके माद्यम से इन्होंने जो सुझाया तो उस समय की जितनी भी भारत की territory थी उसको 14 राज्य तथा 6 केंदर शाषित प्रदेशों में विभाजित किया गया तो इसमें option first को चुनेंगे वरतमान में क्या structure हमारे पास है 28 राज्य है और 8 किंदर शाषित प्रदेश है अगला है इंदिरा गांधी राष्ट्री मानव संग्रहाल है कहां पर रिस्तित है इस प्रकार के institutions के वारे में भी पूछा जाता है तो ये तो है खेर्व मध्य प्रदेश में बोपाल में अब यहां पर दिखिए निमनलिकित में से कौन सा एक युगमस सही सुमेलित नहीं है तो कुछ हमारी प्रमुक पुस्तके हैं लेखक का नाम लिखा हुआ है तो essays on the gita बवबूती नहीं ये अरबिंदो गोश की पुस्तक है अन्य विकल्प ठीक है इनको देख लिजे उत्रदेश में पूर्वांचल एक्सप्रेस स्वे मार्ग निमनलिकित में से किस नगर से नहीं गुजरता है यहां पर थोड़ा से करेक्शन करना चाहिए तो देखिए पूर्वांचल एक्सप्रेस से इसका उद घाटन जो है वर्ष 2021 में हुआ था इसमें नॉमबर के महिने में तो लगभग 341 किलोमेटर का यह सिक्सलेनिक हाईवे है जो कनेक्ट करता है कुल 9 शेहरों को 9 जिले कह लिजे जिसमें से अयोध्या है आजमगड मव बस्ती नहीं है इसमें बस्ती ओड हो जाएगा अब इसिकली देखिए लख 9 बारा बंकी अमेठी सुल्तानपूर फिर जसे अयोध्या यहां पर दिया हुआ है अमेठकर नगर भी है इसमें आजमगड हो गया मव हो गया और गाजीपूर सिड़बी का पूर्ण रूप क्या है इसमें स्मॉल इंडस्ट्रीज डिवलप्मेंट बैंक ओफ इंडिया ऑप्शन फस्त जीएस्टी परिशद का अध्यक्ष कौन होता है यह बताना है तो भारत में जीएस्टी लागू किया गया जो है 2017 से एक जुलाई 2017 तो उसी इक्रम में जो जीएस्टी का अमेंडमेंट हुआ तो एक जीएस्टी काउंसिल बनाई गी ठीक आर्टिकल 279 AI किया गया था इस परपस के लिए जीएस्टी के रेट है क्या स्लैब होगी कितने परसेंट का जीएस्टी किस कमोडिटी पे लगेगा इन सब के निरधारन या जीएस्टी से समंदित जो डिसीजन नेकिंग है उसके लिए कारिकरते हैं ये लोग राश्टी बाल अधिकार सुनरक्षण आयो की स्थापना भारत में कब की गई थी ठीक तो जो है एक Act of Parliament बना था 2005 का ठीक है ये Protection of Child Right Act तो उसके माधियम से 2005 वाले Act से इसकी formally स्थापना होती है मार्च 2007 में ठीक P.I.L. क्या होता है ठीक है तो जो डीशरी से संबंदित है P.I.L. जनहित के किसी भी मुद्दे पे कोई भी आम व्यक्ति किसी जो सरवजनिक मामला है उसके लिए कोट में एक याचिका दायर कर सकता है जिसमें एक जनहित की रूप में जो डीसिजन होते हैं यह सब लिए जाते हैं तो फुल फाम इसका होता है पब्लिक इंट्रेस्ट लिटिगेशन ब्रहमपुत्र नदी भारत में सरुप्रथम जो है कहां से यानि किस राज से प्रवेश करती है तो सांगपो नाम होता है इसका अरुनाचल प्रदेश में पहुंचने से पहले तो अरुनाचल से ही इसका प्रवेश भारत में ब्रहमपुत्रा के नाम से होता है चार मिनार का निर्माड इसमें से किस ने करवाय था तो चार मिनार कहां पे है है हैधराबाद में और निर्माण मुहम्मद कुली कुतुब शाह, इसमें गुदावरी की सहायक नदी कौन सी नहीं है, गुदावरी की जो सहायक नदी है, इसमें जैसे पेन गंगा है, इंतरावती है, पराण हीता है, ब्रामणी नहीं है, ब्रामणी एक सीजनल रिवर है, उडिसा स्टेट में, कुतुब मिनार का निर्मारा किस ने करवाया था, तो दिल्ली में कुतुब मिनार जो अस्थित है, तो राउंड 1193 में, कुतुब उद्धी नाइबक के द्वारा जो है, इसको construction स्टाइट करवाया गया, और जो है, फर्स्ट जो दो स्टोरी है, उसको construct करवाया था, कुतुब उद्धी नाइबक ने, उसके बाद जो बागी का construction है, वो इल्तुतमिश के द्वारा जो है, उसके मतलब पहले जे समयकाल में, complete किया गया, तो option इसमें, फर्स्ट को चुनेंगे है, सिंदू सबिता का समुद्र व् लोथल है, वर्तवान जो गुजराद का रीजन है भारत में, वहाँ पे इसकी location थी, ठीक है, तो ये पोर्ट city होता था, ठीक है, पोर्ट city भी होता था, और यहां से trade वगरा काफी होता था, हाली में बहुपक्षी नौसेना अभ्यास, komodo, ठीक है, short form में इसको MNEK भी कहा ज form है, तो इसको host किया था, जो है, जून के महिने में, जून 2023 में, इंडोनेशिया ने, दिल्ली में जो इंडिया गेट है, ठीक है, उसके वास्तुकार कौन थी, ये बताना है, तो around 1921 में, ठीक है, एक famous architect हुए, Sir Edwin Lutians, ठीक है, Britishers थे, तो ये जो है, इंडिया गेट का पुराना संसत बहुन था, President House, और जो उधर के Central Delhi के constructions है, तो Edwin Lutians और Herbert Baker, ये दो लोग जो थे, प्रमुख वास्तुकार, इन चीजों के, किस राज में, दुनिया के पहले, 3D printed मंदिर का निर्माड किया जा रहा है, ठीक है, अभी कुछ, जो है, महिनों पहले, इसमें, बै 3D printing, जो है, basically concrete के construction की एक technology है, इसके बारे में चाहिए, तो detail में पढ़ ली जाएगा, तो उसी क्रम में, इस construction के method को use करके, एक मंदिर का निर्माड़ा सबसे पहला जो किया जा रहा है, ठीक है, तो ये हैदराबाद में, ठीक है, तेलंगाना आंसर हो जाएगा, खाली में एक पुस्तक प्रकाशित हुई है, कतकली, dance theater, a visual narrative of sacred Indian mime, ठीक है, तो इसके लेखक कौन है, तो कतकली एक प्रमुख भारत का classical dancers में से एक है, इसको भी जानते रहे हैं, और इस पुस्तक के लेखक है, केके गोपाल कृष्णन, अब है, कोडार्क का सूरी मंदर किसने बनवाया था, ठीक है, South Indian temples कई सारे हैं, और उनके बारे में एकसर questions पूछे आते हैं, तो जो है, ये ओडिसा में, ये गंग डैनिस्टी के ruler थे, 13th century के आसपस्त, नरसिम्म देव, फस्त, ठीक है, तो इन्होंने बनवाया था, जैनुल आबदीन, ठीक है, एक शाशक था, इसने गो हत्या प्रतिबंदेत कर दी थी, यानि कि जो गायों का हत्या, पहले इस सब मुगल टाइम प्रेड में भी काफी प्रिवलेंट रहा, तो इसको बैन किया था इसने, तो ये कहां का शाशक था, ठीक है, तो कश्मीर जो एक बर के रोप में, जैनुल आबदीन को जाना जाता, ये चीज़ कि ध्यान रिखेगा, निम्नलिखित विदेशी आत्रियों में, कृष्ण देवराय, जो विजे नगर सामराजी से समन्दित थे, ठीक है, इनके शाशनकाल में आने वाले, दो पूर्तगाल वासी कौन थे, ठीक है, तो कई सारे विदेशी आत्रिया अलग-अलग समय पे आये भारत में, ठीक, तो उसी में से डोमिंगो पायस और फरनाओ नूनिज, ये लोग जो है पूर्तगाली थे, इसमें बाकी जैसे ये अब्दुलरजाक फारसी था और निकोलो कॉंटी इटैलियन, ठीक, तो कांचीपुरम, तमिल नाडू में, पल्लव किंग, राज इसम फर्स्ट, ठीक है, इनको ध्यान रखेगा, हाली में खबरों में रहा सबांग बंदरगा किस अदेश में से थे, सबांग पोर्ट, इंडोनेशिया का एक popular पोर्ट है, option फर्स्ट, टाटा ग्रूप, किस राज म जून 2023 में हुआ था, तो जो टाटा ग्रूप है न, ये लीथियमायन बैटरी जो है, इसको सेट अप करने वाली कंपनी स्थापित करेंगे, गुजरात में, ठीक, अरब सागर में उठने वाले चक्रवाती तूफान, विपर जोय का नामकरण किस देश ने किया है, तो जून के महिने में ही, जो है, अरेबियन सी में एक development हुआ, साइकलोन का, जिसका नाम दिया गया है, विपर जोय, ठिक, तो ये नामकरण किया था, बांगला देश ने, उसको ध्यान रखेंगे, और हमारे वेस्ट कोस्ट से सम्मंदित रहा है, ये तूफान, फूड स्टेंडर्ड्स सेव लाइव्ज, ये थीम है किसका, विश्वक खादि सुरक्षादिरस, दोजा तेश का, तो थीम भी ध्यान रखेंगे, और ये डियो कब आफजर किया जात तो इंटरनेशनल क्रूज शिप पहली भारत की तरफ से लांच की गई, इसका नाम भी ध्यान रखेंगेगा, इसका नाम था M.V.E.P.R.E.S. तो इसको यहाँ चिन्नाई से फ्लैग उफ किया था सर्भानंद सोनवालने, ये यूनियन पोर्ट और शिपिंग मिनिस्टर हैं अब कुछ Maths के Questions को देखेंगे, यदि एक किताब को 18% की छूट देने के परश्चाथ 1599 में बेचा जाता है, तो किताब का अंकित मोले रुपाए में कितना होगा, ठिक, तो किसे भी वस्तु की पूरी मोले Cost Price जो पूछा जा रहा है, कितनी होगी, Mark Price, 100, ठिक है, अब कहा यह गया कि 18% की छूट देने के परश्चाथ 1599 की है, तो यानि 100 में से 18 गया, तो कितना आगया, 82, तो 82% की वैल्यू हमें दी गया है, 1599, ठिक है, तो हमें एक कुल मिला के 100% चाहिए, तो 1599, एंटू 100 बटे 82, इसको solve करेंगे, तो यह आ जाएगा आपका जो है, 1950 रुप पंकच तथा पुनीत की वरतमान आयू का अनुपाद 5 अनुपाद 6 है, तथा उनकी आयू का योग 29 वर्ष है, तो उनकी आयू में कितना अंतर वर्षों में है, तो मान सकते हम क्या इसमें, पंकच की आयू मान लीजे 5X, ठिक है, और पुनीत की मान लीजे 6X, ठिक, तो कह है कि इन दोनों का योग जो है वो 33 है तो 5x plus 6x equals to 33 ठीक है तो क्या हो जाएगा ये 11x equals to 33 तो x की value आ गई कितनी 3 ठीक है तो 6x minus 5x equals to 3 ही आ रहा एक unit की value है न तो दोनों की आयू में जो अंतर है वो 3 वर्ष का है एक कस्बे की वर्तमान जनसंख्या 26,010 है उसमें प्रतेक वर्ष 2 प्रतीशत की दर से वर्दे होती है तो 2 वर्ष पहले शोहर की जनसंख्या कितनी थी ये बताना है तो इसको हम कुछ ऐसे कर सकते हैं कि एगर हमें 2 वर्ष पहले की जनसंख्या निकाल ली है तो 26,010 इसको आप solve करेंगे तो आगे यह हो जाएगा 26 10 इंटू 50 इंटू 50 कर लेते हैं इसको आप solve करेंगे तो 25 जा रहा जाएगा तो दो वर्ष पहले इतनी चिन सक्या थी जो भी calculation यहाँ बताई जाती है उसको पेपर पे solve करेंगे हमारे पास इस वीडियो में time limit है तो एक एक चीज बता पाना possible नहीं है एक वस्तू को 18,450 रुपए का बेचने पर एक व्यक्ति को 50% की हानी होती है 50% का लाब उपराप्त करने के लिए उसे वस्तू को किस कीबत पर यानि कि रुपए में बेचना चाहिए simple size में है common sense से भी देखें इसको अगर 18,450 रुपए में कोई समान बेच रहा है तो 50% की हानी हो रही है यानि कि जो value पर उसमें समान बेच रहा है उसकी कितनी value है 50% यानि कि 50 unit का price है हमारा सारी 50% की value है 18,450 तो सीधा सीधा है कि ये 50% का लाप राप्त करना है तो कुल 1500% की हमको value चाहिए तो 50 है कि इतना 18,450 into 3 कर दिजे तो ये 55,350 हा जाएगा अंसर एक व्यक्ति के 3 बेटे 2 बेटियां तथा एक पत्नी है उन्होंने 19,000 रुपए की एक राशी को आपस में प्रकार बाटा कि प्रतेक बेटी को प्रतेक बेटे से डेड़ गुना राशी मिले तथा उसकी पत्नी को प्रतेक बेटे से 600 रुपए कम मिले तो 3 बेटों को मिलने वाली कुल राशी रुपए में कितनी है कि बेटियां है दो तो कर लिजे दो इनको डेड़ गुना पैसा मिल रहे ना तो 1.5x ठीक है प्लस बेटे हैं कितने 3 तो 3 x ठीक है और प्लस बीवी को जो इसके मिल ला है पैसा 600 रुपए कम बेटों से है ना तो इसको कर लिजे x-600 ठीक है equals to 19,000 रुपए ठीक तो यहां से कुल टोटल यह कितना हो गया 7 x ठीक है 7 x equals to 19,600 ठीक तो यहां पर इसको काटेंगे तो x की value हमारी आ जाएगी कितनी 2800 रुपए ठीक है तो 3 बेटों को पैसा पूचाता है ना तो 2800 इंटू 3 कर लिजे ठीक इसे के साथ इस वीडियो को हमने complete किया है सारे questions देख लिजे Maths के questions को प्लीज अपने से भी solve कर लिए अगर यह practice ज़रूरी है ठीक है इसके आगे का वीडियो अगले वीडियो से start करते है अगले questions को ठीक है